लोग सब शुनाव की हार के बाद से ही दिली के आद्मिपाटी सरकार रूट यह को मनाने में जुड़ कई है मिदान सब शुनाव की मद्डी निजर यह जिवाल सरकार दिली वालों पर शुनावी तुपों की बरसात कर रही है मेट्रो बस में महिलाओं के लिए प्री सफ़र गोशना के बाद दिली सरकार ने स्कूली बच्चों को तीन बड़े तोफे दिया है जिक्षा मंत्री मनीश इशोधिया ने एलान किया कि बोड परिक्षा के लिए दिजाने वाली बनरा सो रुपे की फीस सरकार भरेगी सरकार के इस एलान से दिली के सरकारी स्कूलों में दसवी और बारवी क्लास में पढ़ने वाले करीब तीन लाग पर चुको फायदा मिलने की उम्मीद है आज सरकार ने यहीं पर स्टेज पर बच्चों की मांग पत्या किया कि डेड़ जार रुपे सरकार की तरफ से भरेगी इसके साथ इस सरकार ने आर्थिक आधारपन स्कॉलर्शिप देने का पैसला किया है जिस परिवार की सालाना इंकम धाई लाग और छे लाग के बीच है उन्हें पीस का 25 पीजीदी स्कॉलर्शिप के तौर पर मिलेगा हमारे सरकारी स्कूलों का रिजर्ट पिछले 21 साल बाद सब से उपर हुआ है 21 साल का रिकॉर्ड तोड़ा है आप लोगों में बच्चों पर सरकारी तोफे की ये बारिश इस साल बार्वी कक्षा में पास प्रतीश्य 94.2 पीस दिढहने पर त्यागराज स्टेडियम में प्रतिभा सम्मान का रिक्रम में हुई सरकारी स्कूलों की लगातार बहतर होते नतीजों पर मुख्य मंत्री अर्वीन के जवाल ने खुशी जाहिर की है पिछली साल लगबग 500 बच्चों के 90% से जादा नंबर थे इस बार 1000 से जादा बच्चों के 90% से जादा नंबर हैं आज उनके सबी पेरेंट्स वगर आये हुए थे और ये बहुत खुशी की बात है कि दिली के शिक्षा के क्षेतर में इतने क्रांतिकारी परिवर्तन महज 4 सालों में देखने को मिल रहे हैं इस साल दिली सरकार की स्कूलों में बार्वी क्लास में पढ़ने वाली एक लाग 29,000 बच्चों में से रिकॉर्ड तोड 94.2 फीसेदी बच्चे पास हुए जबकि पिछले साल बार्वी क्लास का पास प्रतिशत 90 फीसेदी रहा था मही सरकारी स्कूलों के 17 चात्रों ने परिक्षा में 100 फीसेदी नंबर हासिल किये इस साल 90 फीसेदी लाने वाले चात्रों की संख्या में भी जबरदस्त इजाफा हुआ है पिछले साल 638 स्कूलों में 90 फीज़दी पास प्रतीशत था तो इस साल 732 स्कूलों में 90 फीज़दी प्रतीशत रहा सरकारी स्कूलों के अच्छे नतीजों के लिए स्कूल प्रिंस्पल में बहतर इंफरस्ट्रक्चर और गेस्टीचर्स की भुमेका को सबसे बड़ी वज़ा बताया जा रहा है हमारे यह 100% रिजल्ट है और यह 4th टाइम है लगाता है जो 100% रिजल्ट 12th क्लास का आ रहा है सरकार बच्चों की इस काम्यावी को उभनाना चाहती है तभी तो सरकार को नतीजे घोशित होने के कई महीनों बाद बच्चों की प्रतिमा और चुनावी तोफे देने की याद आई है कुल्दीप शर्मा टोटल न्यूस दिल्ली